नमस्कार दोस्तों, क्या आपका गुड़हल का पौधा बीमार है? उस पर कोई कलियां, कोई न्यू ग्रोथ नहीं हो रही है, या आपके गुड़हल के पौधे पर कलियां आ रही हैं लेकिन कलियों का साइज छोटा है, और नहीं तो कलियां अगर अच्छा आ भी रही हैं, फूल बनने से पहले ही गिर जा रही हैं पीली होकर, आप पत्तियों का कलर सही नहीं है, फूलों का साइज सही नहीं है, कलर सही नहीं है, जितनी भी समस्याएं गुड़हल से रिलेटेड हैं, आज सारी समस्याओं का समाधान मैं लेकर आई हूँ एक बेहतरीन fertilizer जिसका आप इस्तेमाल करके अपने गुड़हल के पौधे की सारी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं और ऐसे ही बिग साइज के फूल पा सकते हैं। दोस्तों, आप छोटे से छोटे पौधे में आप फूल पा सकते हैं बस इस fertilizer का यूज करते ही। आपके पौधे में अगर कोई कीड़े मकोड़े भी लग गए हैं तो उस fertilizer के इस्तेमाल से आपके पौधे के कीड़े मकोड़े जो भी समस्याएं हैं सब सही हो जाएंगी। अगर गुड़हल की जो पत्तियां हैं सिकुड़ सी गई हैं, आ, बिल्कुल खुल के नहीं वो फैली पड़ी हैं, यानी कि बर्न यानी कि सिकुड़न हो गया है, ये सब समस्याएं हो गई हैं, तो सबको ठीक किया जा सकता है दोस्तों। आ, एक चीज़ और बता दें, उस पर नई ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिल रही है। नई ग्रोथ का मतलब है कि नर्सरी से आप पौधा खरीद के लाए हैं, काफ़ी समय हो गया और उस पर नई कोई ब्रांच नहीं निकली है, तो भी समझिए कि आपका पौधा सही से विकास नहीं कर रहा है, उसको बहुत ज़रूरी पोषक तत्वों की आवश्यकता है ताकि वो अपनी ग्रोथ बढ़ चढ़ के करे और उसके बाद तब फूल वगैरह अच्छे से दें। अगर पौधे में कीड़े मकोड़े लग गए हैं, कीड़े मकोड़े का मतलब होता है मीली बग हुआ, कैट पिलर हुआ, रेड मकड़ी हुआ, मिट्टी के अंदर या पौधे के ऊपर, वो सारी समस्याओं से आपको निजात मिल जाएगा दोस्तों। ये ऐसा एक fertilizer है कि अगर जो कलियां ये आती हैं तो कलियों को कभी-कभी ऐसे कीड़े लग जाते हैं कि कलियों को ऐसे छेद कर देते हैं, तो उससे भी निजात आपको मिल जाएगा। तो खाद को यूज करने से पहले चलिए कुछ ज़रूरी काम होते हैं वो आपसे शेयर कर लेते हैं। उस काम को अगर आप कर लेंगे तो इस खाद का आप यूज करते हैं तो खाद हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आप फ़ायदा करेगा आपके पौधे को। तो दोस्तों, सबसे पहला काम क्या करना है, अगर ऐसे बिग साइज का फ्लावर पाना चाहते हैं तो सबसे पहला काम ये करना है कि महीने में दो बार मिट्टी की खुदाई करनी है। मिट्टी की खुदाई करने से मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है, जिससे पौधे का समुचित विकास होता है। मिट्टी की जो ऊपर परत की लेयर होती है वह खुल जाती है खुदाई से, जिससे ये होता है कि मिट्टी की जो जड़ें हैं, जड़ों तक ऑक्सीजन पहुंच जाता है, उससे पौधे बहुत तेज़ी से ग्रोथ करते हैं। उसके बाद क्या करना है, पौधे के ऊपर जितनी पीली पत्तियां हों, ख़राब पत्तियां हों, सबको कट करके हटा देना है, क्योंकि ये पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेती हैं। तो आप इतना कर लेंगे तो आपका पौधा जो है बम्पर विकास करेगा। उसके बाद फूलों का साइज भी सही होगा, कलियों का साइज भी सही होगा, हर चीज़ बेहतरीन हो जाएगा दोस्तों। तो ये काम बहुत ज़रूरी है।
उसके बाद अच्छा फूल पाने के लिए पौधों को कम से कम छः से आठ घंटे की सनलाइट ज़रूरी होती है। जो पौधे होते हैं फूल वाले, फल वाले, उन्हें अगर आप आठ घंटे की सनलाइट दिखाते हैं, वही पौधा अच्छे से विकास करता है। अगर उसको आप एक घंटे की सनलाइट में रख देंगे तो वह पौधा अच्छे से विकास नहीं करेगा। उस पर फूल तो आएंगे लेकिन एकदम छोटे छोटे बित्ते बित्ते जैसे आएंगे। लेकिन वही पौधा आप धूप में रखते हैं तो बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है। तो इन सब बातों का आप ध्यान रखिएगा, उसके बाद आप खाद डालेंगे तो फ़ायदा करेगा। तो चलिए, खाद डालने से पहले एक काम और करना है कि मिट्टी में आपके कोई भी जैसे घास वगैरह निकल जाता है उसको हटा देना है, कोई कचरा हो उसको साफ कर देना है। क्यों कर देना है? क्योंकि आप जब मिट्टी की खुदाई करेंगे तो कचरा वगैरह इस मिट्टी के अंदर रहेगा तो वही सड़ेगा गलेगा तो वही फंगस वगैरह उत्पन्न हो जाते हैं। तो इन सब बातों का ध्यान रखना है दोस्तों। और जो घास होते हैं एक्स्ट्रा, वो पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेते हैं, तो घास वगैरह न रहे इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और खाद डालने से पहले मिट्टी की खुदाई बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ताकि जो आप खाद डाल रहे हैं वह मिट्टी की जड़ों तक जाए। अगर आप बिना खुदाई किए खाद को डाल देंगे तो ऐसे ऊपरी परत, ऊपरी लेयर में रह जाएगा, जड़ों तक पहुंचने में काफ़ी समय लगेगा, तो बहुत विलम्ब होने लगेगा, समझिए। तो खाद वगैरह हमेशा मिट्टी की खुदाई करके ही डालना सबसे उत्तम होता है। एक तो मिट्टी भी ढीली हो जाती है और दूसरा मिट्टी को थोड़ी सी ताकत भी मिल जाती है। तीसरा ये होता है कि एक्स्ट्रा जो जड़ें होती हैं वो भी टूट जाती हैं, तो पौधा थोड़ा सा अच्छे से विकास करता है। तो कई फ़ायदे होते हैं मिट्टी की खुदाई का, खाद डालते समय भी और महीने में दो बार जो खुदाई होती है उससे भी। ठीक है दोस्तों। और बात करें वाटरिंग की, तो पौधों में जब भी वाटरिंग करिएगा तो ओवर वाटरिंग ना करिएगा। ओवर वाटरिंग का मतलब होता है ओवरलोड पानी। इन सब चीज़ों से पौधे को अगर आप बचा के रखते हैं तो पौधा बहुत अच्छे से विकास करेगा, मिट्टी में कोई फंगस वगैरह नहीं आएंगे, कोई कीड़े मकोड़े नहीं लगेंगे। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, नहीं तो पौधा आपका धीरे धीरे करके मर जाएगा, आप समझ भी नहीं पाओगे। अगर पा अगर पानी की अधिकता हो जाती है मिट्टी में या पौधों में तो उससे ये होता है कि कलियां जो होती हैं फूल बनने से पहले गिर जाती हैं। ये भी एक कारण होता है, कलियां फूल बनने से पहले गिर जाती हैं, पत्तियों का बर्न होना, कीड़ों का आकर्षण आना, ये दुनिया भर की समस्याएं होती हैं। मिट्टी के अंदर भी फंगस आने लगते हैं, जिसके कारण धीरे धीरे करके पौधा मर जाता है। और पानी कंटिन्यू मिट्टी में लगता है तो एक समस्या और आती है, मल्टीविटामिन्स की कमी। एक तो पौधा गमले में लगा है और दूसरा आप कंटिन्यू पानी डालते रहेंगे तो भी दिक्कत हो जाती है। तो इन सब बातों का आप ध्यान रखिएगा। जब मल्टीविटामिन्स की कमी आती है तो ये ऊपर पत्तियों का ओरिजिनल कलर दिख रहा है वह कलर कलर गायब हो जाता है, पत्तियां बिल्कुल लाइट कलर की हो जाती है, ऐसा लगता है कि उसकी नसें दिख रही हैं और फूलों का साइज भी बिल्कुल छोटा हो जाता है। ये सब समस्याएं होती हैं।
उसके बाद बात करते हैं गमले का। दोस्तों तो गमले का चुनाव आप उचित करिएगा। जब भी आप रिपोर्टिंग करिएगा, सॉरी प्लांट लगाइएगा, तो एक चीज़ और करिएगा, गमले का चुनाव बहुत अच्छा करिएगा। चाहे छोटे गमले में लगाइए चाहे बड़े गमले में लगाइए, ऐसा गमला हो जिसमें ड्रेनेज सिस्टम बने हो, आप पानी डाले पानी छन के निकल जाए, पानी उसमें टिकना नहीं चाहिए। दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखते हैं तो आपका पौधा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ विकास करेगा। तो देख सकते हैं ये खाद के रूप में मैंने एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर लिया है। इसको आप मिट्टी के अंदर डालेंगे तो मिट्टी के अंदर जो भी कीड़े मकोड़े रहेंगे वह मर जाएंगे और पौधे का अच्छे से विकास करेगा। मिट्टी इससे स्वस्थ होती है। ये प्लांट के लिए समझिए एक मेडिसिन होता है जो हर महीने पौधे को देना बहुत ही ज़रूरी होता है। उसके बाद मैंने एक चम्मच के करीब एप्सम सॉल्ट लिया है। इसको डालने से ये होता है पत्तियों का कलर ओरिजिनल आता है, कलियों का साइज बड़ा होता है, फूलों का साइज बड़ा होता है, पौधे अच्छे से विकास करते हैं। अगर पौधे का जड़ों का निर्माण बंद हो गया है तो जड़ें बननी शुरू हो जाती हैं। पौधे में जो भी समस्याएं हैं जैसे कलियों का गिरना, पत्तियों का बर्न होना, पत्तियों का लाइट कलर होना, फूलों का साइज छोटा, पौधे पर न्यू ग्रोथ करना होना, तो फंगिसाइड पाउडर और एप्सम सॉल्ट अगर आप पौधे में डाल देते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपके पौधे का बहुत अच्छे से प्रॉपर तरीके से विकास होगा। लेकिन धूप में रखना ना भूलिएगा और खाद डालने के बाद भरपूर पानी डाल दीजिएगा ताकि जो आपने खाद डाला है वो अच्छे से गल जाए। ठीक है दोस्तों, तो अभी जो मैंने खाद दिखाया है उसको आप दो लीटर पानी में घोलकर और उसके बाद हर पौधों पर छिड़काव कर दीजिएगा। एक चम्मच एप्सम सॉल्ट और एक चम्मच फंगिसाइड, दोनों को दो लीटर पानी में घोलिएगा एक साथ। उसके बाद सब पौधों पर छिड़काव कर दीजिएगा। पौधे के ऊपर कीड़े मकोड़े चींटियां जो भी लग रही हैं सारी समस्याओं से आपको निजात मिल जाएगा और पौधों को भी जरूरी पोषक तत्व तो पत्तियों के द्वारा भी मिल जाएगा। तो अपनी वीडियो में चलते चलते एक चीज़ और आपसे शेयर कर ले दोस्तों कि जो आप मिट्टी तैयार करिएगा इसको बहुत अच्छी मिट्टी तैयार करिएगा, वेल ड्रेन मिट्टी। वेल ड्रेन मिट्टी में ही जड़ें बढ़ती हैं, जब जड़ें बढ़ती हैं तो ऊपर से न्यू ग्रोथ आती है, यानी कि न्यू ब्रांच आती है तभी। तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि मिट्टी वेल ड्रेन हो। वेल ड्रेन का मतलब होता है बिल्कुल भुरभुरी, ऐसे हाथों से मसला जाए ऐसी मिट्टी होनी चाहिए दोस्तों। ऐसी मिट्टी में पौधे बहुत अच्छे से विकास करते हैं दोस्तों। तो मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी तो please like subscribe comment and share जरूर करिएगा। और पौधे को हमेशा नहलाते हुए पानी डालिएगा। नहलाने से ये होता है एक्स्ट्रा कीड़े मकोड़े ऐसे ही धुल के पानी में चले जाते हैं। बाय।